हेलो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये वीडियो हम बनाने वाले नहीं थे, बट मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि हम इस वीडियो को आपके साथ लेके आए हैं। हुआ ये कि अभी आपको पता है कि मेरे यहाँ पर एक छोटा बच्चा है, अभी 3 साल का हुआ है लगभग। तो घर पे कहा गया कि उसके लिए कोई supplement पाउडर आना चाहिए, तो bournvita, हॉर्लिक्स, यही सारी चीज़ें चलती हैं। तो हम भी गए और ये देखो आप देख सकते हैं bournvita जो है ये लेके आए। अब एक दिन इसको दिया, 2 दिन दिया, आज अचानक हमारी नज़र पड़ी कि इसमें देख तो लें कि आखिर ये जो इसमें लिखा हुआ है कि क्या क्या इसमें मिलाया गया है और या फिर इससे क्या रिजल्ट मिलेगा। तो उसके बारे में जब मैंने पढ़ा तो एकदम शॉक्ड हो गया। आपको भी बताते हैं, और आप भी जब भी कोई भी सामान लीजिए तो इसमें जो भी डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ होता है कि क्या है इसमें, क्या रिजल्ट है, कब तक एक्सपायर है, वो सारी चीज़ें ध्यान से देखनी चाहिए और ध्यान से पढ़नी चाहिए। तो जब हमने इसको देखा तो इसमें ये पाया कि 100 ग्राम अगर इसकी मात्रा है तो उसमें प्रोटीन की मात्रा मात्र 7 ग्राम है। मतलब 100 ग्राम के डिब्बे में केवल 7 ग्राम प्रोटीन। अब एक बच्चा अगर 2 चम्मच इसको लेगा एक दिन में, तो एक चम्मच में लगभग 1.5 ग्राम हुआ, 2 चम्मच में 3 ग्राम। अब उसकी ज़रूरत कितनी है एक दिन की प्रोटीन की, तो वो आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि जैसे मान लो किसी बच्चे का वजन 10 किलो है तो उसको 10 ग्राम प्रोटीन चाहिए, 15 किलो किसी का वजन है तो उसको 15 ग्राम प्रोटीन चाहिए। हम लोगों का वजन यूजुअली 60 किलो 65 किलो होता है, तो लगभग 60 ग्राम के आसपास प्रोटीन चाहिए होता है। तो अब आप बताइए, 2 चम्मच से 3 ग्राम प्रोटीन हो गया। अगर 15 किलो का बच्चा है तो 15 ग्राम में 3 ग्राम प्रोटीन हुआ, 12 ग्राम प्रोटीन कहाँ से आएगा। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो 100 ml दूध में लगभग 3 ग्राम प्रोटीन होता है। तो अगर हम 250 ml दूध एक बच्चे को दे रहे हैं, एक गिलास दूध अगर लिया है उसने, तो 3 दूनी 6, 7, 7.5 ग्राम, यानी जितना 100 ग्राम bournvita में प्रोटीन होगा उतना एक गिलास में एक बच्चे को मिल जाएगा प्रोटीन। तो आप ये समझिए कि जो हम bournvita दे रहे हैं उससे कितना बेहतर दूध है, केवल दूध। अब दूसरी एक चीज़ जो बहुत निगेटिव पॉइंट है हम बच्चों के लिए, वो ये है कि इसमें आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप भी अपने यहाँ अगर आपके यहाँ हो ये डिब्बा तो ज़रूर देखना, इसमें लिखा है टोटल शुगर, मतलब टोटली शॉक्ड हो गए थे जब ये चीज़ मैंने देखी, 76 ग्राम आउट ऑफ 100 ग्राम, मतलब 100 ग्राम के डिब्बे में 76 ग्राम शुगर है। आप ऐसे समझिए ये अगर 100 ग्राम का डिब्बा है, वैसे तो ये जो है कितना ग्राम है, 200 ग्राम का है, तो 100 ग्राम में 76 ग्राम और 200 ग्राम में इसका दूना कर दो 150 ग्राम, यानी इसका 1/4 हिस्सा शुगर से भरा हुआ है। आप ऐसे समझ लीजिए, शक्कर मान लीजिए, और शक्कर क्या रेट होती है आपको पता है।
तो अगर इतना बड़ा डिब्बा है तो इतना डिब्बा समझ लो शुगर से भरा हुआ है, बाकी इतने डिब्बे में जो कुछ भी इन्होंने डाला है वो सारी चीज़ें हैं। तो हम लोग बच्चों को शक्कर क्यों देंगे इतनी, वो भी इतने कॉस्टली में लेके? और वो शुगर ऑलरेडी बच्चों का मन होता है मीठा खाने का, ऑलरेडी दिन में सारा दिन में इतना शुगर वो लोग ले लेते हैं कि ये जो शुगर है ना वो बच्चों को नुकसान करने लगती है। और लेकिन इसका असर जो अभी नहीं दिखता है, तुरंत इसका असर बड़ा अच्छा दिखता है क्योंकि ग्लूकोज होता है और थोड़ा सा एनर्जेटिक महसूस करने लगते हैं। बाद में आगे चल के जब एज बढ़ती है उसके बाद आप देखते होंगे शुगर और डायबिटीज़ इनके जो मरीज़ होते हैं वो इसीलिए बढ़ जाते हैं क्योंकि शुरुआत में उन्होंने bournvita लिया हुआ होता है। तो ये मतलब बहुत हानिकारक है। आप लोगों से काइंडली रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ बच्चों को bournvita जैसे ये प्रोडक्ट बिल्कुल भी मत खिलाएं, ये बिल्कुल वेस्टेज है। इसकी जगह पर आप लोग दूध दें, घी दें और घर में जो चीज़ें हैं सब्जियां, हरी सब्जियां, ये सारी चीज़ें बनाएं। बाकी अगर आप लोग बनाना चाहते हैं तो घर पे काजू, बादाम, पिस्ता, और अगर बादाम अभी मत मिलाओ, अभी थोड़ा सा गर्म सीजन है, बेसन, इसको सब मिला के एक बना लो पेस्ट टाइप का, और उसको या तो आटे में मिला के बच्चे को खिला सकते हो या और भी किसी तरीके से, बट इसके लिए तो हम बिल्कुल मना करेंगे।